नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सेवन क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में, जिसमें आप लोग तत्काल sip कर सकते हैं, कुछ एवरेज कर सकते हैं। ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो नीचे यहाँ पे एवरेज करने का बेस्ट लोकेशन आप लोग के लिए बन सकता है। तो सबसे पहले अपने मेथड को डिस्कस करेंगे। एक ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग टू हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर लगाते हैं हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं, जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तीनों इंडिकेटर हम लोग जीरोधा के अपने चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे लगाते हैं और स्टडी सेक्शन में जाके ये तीनों इंडिकेटर्स आप लोग लगा सकते हैं। और हम लोग किसी भी स्टॉक से एटीएम में फर्स्ट एंट्री बनाते हैं दोस्तों, जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चले, वैसे सिचुएशन में हम लोग को फर्स्ट एंट्री लेना चाहिए। और नीचे आता है 200 डेज के मूविंग एवरेज के अगर बिलो आ जाता है तो और भी हम लोग बाई करेंगे, जिस पिवट पे ज़्यादा सपोर्ट लेगा वहाँ पे हम लोग और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं। तो हैप्पीएस्ट माइंड ने लिस्टिंग में ही बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया था, डबल किया था पैसे को। उसके बाद प्राइस बहुत ही ज़्यादा ऊपर गया था, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था। तो इस सिचुएशन में हम लोग बात करते हैं कुछ प्रॉफिट बुक करने का। मान लीजिए दस स्टॉक है तो तीन चार स्टॉक आप लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। उसके बाद से एफ I I का बड़ा सेलिंग मार्केट में चलता है और हैप्पीएस्ट माइंड में भी बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है। हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें, एक शानदार आईटी स्टॉक है, अशोक सुट्टा जी का लीडरशिप है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करने वाला हैप्पीएस्ट माइंड, तो जरूर से बाई करके हम लोग को चलना चाहिए। तो इस लोकेशन पे भी हम लोग बाई करने के लिए बोले थे, वहीं पे साइडवेज मोमेंटम हम लोग को हैप्पीएस्ट माइंड में चलते हुए दिख रहा है। अगर इस लोकेशन पे बाई किए होंगे हैप्पीएस्ट माइंड को तो फिर से तुरंत से एवरेजिंग करने का जरूरत नहीं है। अभी हम लोग को कंसोलिडेशन का दौर दिख रहा है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल थ्री फोर परसेंट का ट्वेंटी के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देते हुए कोई कैंडल दिखेगा तो उस कैंडल में आप लोग दो बजे के बाद हैप्पीएस्ट माइंड को एवरेज आउट कर सकते हैं। अगर लेवल्स की बात करें तो 850 के ऊपर लेवल्स पे आप लोग बाई कीजिएगा। 850 के लेवल्स के नीचे बाई करने का अभी तुक नहीं है, क्योंकि लगातार प्राइस नीचे आ रहा है और भी हम लोग को नीचे आते हुए दिख सकता है। 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है। यहाँ से रेजिस्टेंस लेके प्राइस अगर नीचे आता है तो 735 का हम लोग को नेक्स्ट लेवल दिखा सकता है। और नेक्स्ट स्टॉक जिसमें हम लोग तत्काल कुछ एंट्री बना के चलना चाहिए, IRCTC की बात कर रहे हैं। बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, पीएसयू स्टॉक, और डेफरी एक मोनोपोलिस्टिक इसका बिजनेस है, तो इसमें भी आप बाई करके चल सकते हैं। मल्टीबैगर रिटर्न पास में निकाल करके दिया था, प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी इसका बहुत ही हाई जा चुका था, करीब 200 को प्राइस टू अर्निंग रेशियो जा चुका था और उसके बाद 200 डेज के मूविंग एवरेज से भी बहुत ही ऊपर चल रहा था। इस क्रम में हम लोग बात भी किए थे कि IRCTC में कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। उसके बाद एफ I I D S का बड़ा सेलिंग आता है और हम लोग को बहुत ही बड़ा फॉल IRCTC में भी देखने को मिलता है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है, तो यहाँ पे F I I D I S का बाइंग आ सकता है। नीचे में बाइंग आता है, ऊपर में सेलिंग आता है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल हम लोग को देखने को मिलेगा तीन चार परसेंट का, और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देते हुए दिखता है, तब आप लोग बाई करके चल सकते हैं। अगर लेवल्स की बात करें तो 600 के ऊपर लेवल्स पे बाई कीजिएगा IRCTC में तो अच्छा एंट्री बनेगा, नहीं तो ज़्यादा हम लोग को sip मोड से investment करना है, क्योंकि अभी ट्रेंड डाउनवर्ड का है और भी फॉल हो सकता है, इसलिए 600 के ऊपर प्राइस पे क्लोजिंग देता है तो उसके बाद दो बजे के बाद आप क्वांटिटी बाई कर सकते हैं IRCTC में। स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करके चलना है।
और नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे दोस्तों फुटवेयर के दिग्गज कंपनी रिलैक्सो के बारे में, जिसमें हम लोग को बहुत ही अच्छा रिटर्न पास में निकाल करके दिया था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था। डेली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते थे और वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते थे। यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुक करने के लिए भी रिलैक्सो में हम लोग बोले थे। उसके बाद लगातार हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है और रिलैक्सो में फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है दोस्तों और बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन है। इस कंसोलिडेशन के बाद जिधर भी ब्रेकआउट होगा पावरफुल मोमेंटम के साथ होगा, ज़्यादा पॉसिबिलिटी है ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होने का, क्योंकि बहुत ही ऑलरेडी फॉल हो चुका है स्टॉक, करीब 25% से 30% तक टूट चुका है ऑलरेडी। तो यहाँ पे अगर बढ़िया से ग्रीन कैंडल आपको 3-4% का मिलता है और इस पिवट लाइन के ऊपर क्लोजिंग देता है, पिवट लाइन करीब 1008 पे है, तो 1008 के ऊपर जैसे 1010 के ऊपर आप लोग बाई करके चल सकते हैं। रिलैक्सो में अच्छा एंट्री आप लोग को मिलेगा। दो बजे के बाद आप लोग बाई कर सकते हैं। एक बढ़िया ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होते हुए दिखता है तो आप बाई करके चल सकते हैं। स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करना है और यहाँ से भी नीचे आ सकता है, लेकिन ज़्यादा पॉसिबिलिटी ऊपर जाने का है। रिलैक्सो में ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो यहाँ पे ज़रूर से एवरेज कर ले, फ्रेश एंट्री लेने के लिए भी बेस्ट लोकेशन है। और अगला स्टॉक है दोस्तों H D F C M C, एक शानदार दिग्गज कंपनी है, एम सी सेक्टर का डेट फ्री स्टॉक है, H D F C group का बैकिंग है। इसने कुछ खास रिटर्न निकाल करके नहीं दिया, लगातार हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है। इसमें अभी फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है और इस लोकेशन पे हम लोग पहले भी बाई करने के लिए बोले थे, उसके बाद भी हमारा एनालिसिस गलत साबित हुआ और भी प्राइस नीचे आते हुए दिखता है। तो अभी निगेटिव अगर H D F C M C में चल रहा है तो यहाँ पे जरूर से एवरेज करने का समय है। इस लोकेशन पे भी हम लोग बाई करने के लिए बोले थे, उसके बाद 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे चुका है। पिछले दिन भी हम लोग को H D F C M C में अच्छा ग्रीन कैंडल देखने को मिलता है। तो एक और भी बढ़िया सा ग्रीन कैंडल 1-2% का भी दिखे तो ज़रूर से एवरेज करना चाहिए, नहीं तो 20 के मूविंग एवरेज तक प्राइस अगर फॉल करके आता है तो इनगल्फिंग पैटर्न खोजे और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। H D F C M C में बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ है, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं शेयर मार्केट के प्रति जागरूकता लोगों में बढ़ा है, एस I P mode से investment बढ़ रहा है, तो हम लोग को ज़रूर से investment करना चाहिए एम सी सेक्टर में भी। तो H D F C M C में ज़रूर बाई करके चले। और नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे रूट मोबाइल की। क्लाउड कम्युनिकेशन में एक दिग्गज कंपनी है रूट मोबाइल, और हम लोग देख रहे हैं मल्टीबैगर रिटर्न पास में निकाल करके दिया था लिस्टिंग के बाद ही। उसके बाद प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था और इस लेवल पर रेजिस्टेंस मिलता है और लगातार गिरावट होते हुए दिख रहा है। लेकिन हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देखे थे गिरावट लगातार हो रहा है, लेकिन एफ I I इस स्टॉक में लगातार खरीदारी कर रहे हैं। बहुत ही शानदार डेट फ्री स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है। एफ I I का भी फेवरेट स्टॉक है, तो इसमें हम लोग को जरूर से एवरेज करना चाहिए। ऊपर के प्राइस पे भी रूट मोबाइल में अगर फंसे हुए हैं तो यहाँ पे हम लोग एवरेज कर सकते थे। यहाँ पे दो बार हम लोग को डबल बॉटम देखने को मिला और डब्लू पैटर्न जैसा भी दिख रहा था और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर आ चुका है। तो अभी बढ़िया लोकेशन है बाई करने का। इस लेवल पे अगर बाई किए होंगे तो यहाँ पे बाई करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं और फ्रेश एंट्री आपको रूट मोबाइल में लेना है तो इस लेवल पे ज़रूर से रूट मोबाइल में बाई करके चल सकते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे आरती इंडस्ट्रीज के बारे में। शानदार क्वालिटी केमिकल स्टॉक है, मल्टीबैगर रिटर्न पास में निकाल करके दिया है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था, हम लोग देख सकते थे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है। उसके बाद हम लोग को लगातार गिरावट होते हुए दिखा, एफ I I का बड़ा सेलिंग मार्केट में चला उस कारण से क्वालिटी स्टॉक में भी हम लोग को बड़ा गिरावट होते हुए दिखा था। फिलहाल की बात करें आरती इंडस्ट्रीज में तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है और एक लंबा कंसोलिडेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर भी प्राइस क्लोजिंग दे चुका है और अभी फिलहाल का लेवल है 722 के प्राइस पे अभी चल रहा है, तो बढ़िया लेवल है बाई करने का। एक और भी एक दो परसेंट का बढ़िया सा ग्रीन कैंडल आरती इंडस्ट्रीज में आप लोग को देखने को मिलता है, तो आरती इंडस्ट्रीज में अभी बढ़िया लोकेशन है, बाई कर सकते हैं। ऊपर के प्राइस पे भी अगर फंसे हुए हैं तो यहाँ पे ज़रूर से एवरेज आउट कर सकते हैं। अगर हम लोग वीकली चार्ट पे भी देख सकते हैं, वीकली चार्ट पे प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से इसमें बहुत ही ऊपर चल रहा था दोस्तों, इस कारण से हम लोग को गिरावट होते हुए दिखता है। बहुत सारे मित्र हमारे प्रश्न करते हैं कि कैसे हम लोग प्रॉफिट बुक करना चाहिए। तो जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चले और किसी पिवट पे रेजिस्टेंस लेता है, जैसे ये यहाँ पे हम लोग को रेजिस्टेंस दिख रहा था पहले से ही और प्राइस 200 डेज का मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था आरती इंडस्ट्रीज में, तो यहाँ पे जैसे ही बेरिश कैंडल आपको दिखता है, रेड कैंडल दिखेगा, तो कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए इस लेवल पे। जैसे मान लीजिए 10 स्टॉक है तो 3-4 स्टॉक प्रॉफिट बुक कर सकते थे, उसके बाद बड़ा फॉल होता है तो अभी हम लोग को आरती इंडस्ट्रीज में बढ़िया लोकेशन है बाई करने का। ज़्यादा क्वांटिटी भी बाई कर सकते हैं, लमसम भी कर सकते हैं, लेकिन हम लोग एक बात का जरूर ख्याल रखेंगे कि 5% से ज़्यादा किसी भी इंडिविजुअल स्टॉक में हम लोग को वेटेज नहीं देना है और sip मोड से ही ज़्यादा बेस्ट investment होता है, तो sip मोड को ही प्रीफर करें। लमसम भी कर सकते हैं। वीकली चार्ट पे अगर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है तो लमसम अमाउंट में भी बाई करके चल सकते हैं। तो आरती इंडस्ट्रीज में बोथ sip करने का भी अभी अच्छा लोकेशन है और लमसम करने का भी अच्छा लोकेशन है। और आज के लास्ट स्टॉक के बारे में हम लोग बात करेंगे जिसमें आप लोग को कुछ तत्काल sip करके चलना चाहिए। एसबीआई लाइफ की हम लोग बात कर रहे हैं, प्राइवेट इंश्योरेंस प्लेयर है और हम लोग पिछले वीडियोस में भी बहुत सारे बार डिस्कशन कर चुके हैं कि जैसे जैसे एलआईसी का मार्केट शेयर शेड होगा वैसे वैसे प्राइवेट प्लेयर को हम लोग को इंक्रीज होते हुए दिखेगा, बोथ मार्केट शेयर और प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत ही ज़्यादा होगा। एचडीएफसी लाइफ की हम लोग भी बात कर सकते हैं और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, ये तीनों स्टॉक्स में से कम से कम दो स्टॉक आपको ज़रूर से बाई करके चलना चाहिए, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं दोस्तों इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा अंडर पेनिट्रेशन है देश में और कोविड के बाद से इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत ही जागरूकता लोगों में बढ़ेगा, तो इसका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा इंश्योरेंस कंपनीज में। और इंश्योरेंस सेक्टर में हम लोग बात भी करते हैं, वॉरेन बफेट भी investment करने के लिए बोलते हैं, इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा investment करते हैं। तो एसबीआई लाइफ में अगर फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में चल रहा है, लेकिन अभी फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में है और यहाँ पे मल्टीपल टाइम हम लोग को रेजिस्टेंस लेते हुए दिखा है एसबीआई लाइफ। तो अगर इस बार हम लोग को इस प्राइस रेजिस्टेंस को ब्रेक होते हुए दिखता है, 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर प्राइस आता है, तब हम लोग बाई करेंगे। इसलिए तुरंत से इसमें बाई करने का जरूरत नहीं है, क्रिटिकल लोकेशन है, इसलिए हम लोग वीडियो में अपडेट कर दिए कि तुरंत से हम लोग को बाई नहीं करना है। यहाँ पे जैसे ही 20 के मूविंग एवरेज क्रॉस करेगा 200 डेज के मूविंग एवरेज को, तब हम लोग बाई करेंगे, क्योंकि बार बार 20 का मूविंग एवरेज नीचे ही है।
जैसे ही ट्वेंटी का मूविंग एवरेज को क्रॉस होने दे और कैंडल ऊपर आने दे तब हम लोग बाई करेंगे। इसको वॉच लिस्ट में रख लेना है, दो तीन दिन में मौका बढ़िया बनेगा एस बी आई लाइफ में, तो इसलिए अभी तुरंत से बाई नहीं करना है। और लेवल्स की बात करें तो 1146 का भी रिसेंट लेवल चल रहा है, तो 1200 के लेवल्स के ऊपर आने दे तब हम लोग बाई करेंगे। 20 का मूविंग एवरेज क्रॉस हो जाएगा तो अच्छा हम लोग को मोमेंटम ऊपर की तरफ एस बी आई लाइफ में देखने को मिलेगा। बहुत ही शानदार डेट फ्री स्टॉक है, तो इसको भी आपको लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बाई करना है। और एक और बात हम लोग जो हर वीडियो में बात कर रहे हैं, एवरेज प्राइस हम लोग को नीचे लाना है और लॉन्ग टर्म तक हम लोग को इन्वेस्ट करना है और ज़्यादा हम लोग को डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। इस बात का हम लोग को ख्याल रखते हुए investment को जारी रखना है। हर महीने कुछ ना कुछ sip करते रहना है चार्ट एनालाइज करके। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और हमारा एक फ्री Telegram group है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डिस्कशन वहाँ हम लोग करते हैं।